ओके तुस्ट वागाउ ते आप सभी का। और आज हम लोग शुरू करें गे nanoscience and nanotechnology। इसमें जितनी भी चीजkay आती है सभी चीजों को discuss करेंगे। सुरुवात से डिसकस करेंगे और चीजों को आसान रखेंगे बढ़ी बढ़ी चीजों को हम लोग बहुत चोटे चोटे एक्जामपल्स लेगे समझेंगे और देखा जाए तो जिरो से स्टार्ट करेंगे किसी को भी कोई भी बच्चे को कभी ऐसा ही लेगा कि हम एकदम कहा पर आगए या किस दुनिया में आगए जितना ये सब्जेक्ट इजी है उतना इसको इजी रहने देंगे तो आज का ये पहला वीडियो है इसमें हम लोग बहुत बेसिक चीजों के उपर बात करेंगे और जितनी भी यहाँ पर चीजे है वो बहुत इंपॉर्टेंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट बिल्डिंग ब्लॉंक्स है नैनो साइंस एंड नैनो टेक्निलोजी के आप लोग किसी भी टॉपिक को छूटा मस समझो और कोई भी टॉपिक को बहुत हार्ड और बड़ा समझने की जरुवत नहीं है सभी को हम लोग बहुत ही आसानी से समझते वे चलेंगे तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है टॉप डाउन अप्रोच और बॉटम अप्रोच तो यह क्या होती है किस तरह से होती है इन सब चीजों को आज हम लोग डिसकस करेंगे ठीक है तो यह एक आप लोगों को डाइग्राम दिख रही है यह बल्क बल्क पार्टिकल से यह बल्क मटेरियल है उसके बाद यह बल्क प्रिकरसर है by mechanical methods, क्या होते है mechanical methods, उनको भी discuss करेंगे, उसके बाद chemical reaction अगर हम लोग कर रहे हैं, किसी items को, या फिर जो molecules है, या फिर आप लोग बोल सकते हो, nanoparticles है, उपर जब जाते हैं बेटा हम लोग, और जब हम लोग नीचे आते हैं, बहुत ही आसान सी बात है, तो इसको क्या करेंग हम लोग अभी यहाँ पर, हाँ, तो यह बहुत ही एक हमारे पास PPT है, इस PPT से जो diagram है, आपको बहुत easy समझा देंगी, यहाँ पर क्या लिखा है, क्या लिखा है, यह top down approach, बल्क particles को हम लोग क्या कर रहे हैं, powder में convert कर रहे हैं, powder में convert करने के बाद क्या हो रहा है, यह nanoparticles बन जा रहे हैं, जब nanoparticles बन रहे हैं, तो हमारा काम हो गया, किसको हम लोग बोलते हैं, top down approach, synthesis of nanomaterials by physical method, जो मैं आपको बताने वाला हूँ, कौन ते physical method है, एक-एक method को discuss करेंगे, एक-एक method को, उसके बाद, उसके बाद क्या, अगर हमारे पास छुटे-चुटे items हैं, ठी जब हम लोग बड़े से छोटे में आएंगे, उसको बोलेंगे, top down नीचे के तरफ, और अगर हम लोग छोटे से बड़े के तरफ जाएंगे, मतलब bottom, मतलब bottom से हम लोग ऊपर जाएंगे, उसके बाद, उसके बाद क्या, कि जो physical methods है, वो क्या है, एक-एक physical methods को हम लोग बहुती आसान भासा में समझने वाले हैं, तो अगर आप लोग नए हो, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकोन को दबा सकते हो, जिससे आप लोग को, यह जितनी भी method आप लोग को या पर दिखरी स्क्रीन में, सभी बहुत आसान तरीखी से समझ में आ उसके बाद mechanical grinding क्या होता है, inert gas condensation, बहुती आसान आसान भासा में और बहुती आसान आसान टॉपिक को हम लोग आसान तरीखी से समझते हुए चलेंगे, उसके बाद iron implementation, उसके बाद spray paralysis क्या होता है, spouter deposition बहुत important है, इसको समझेंगे, उसके बाद molecular beam और उसके बाद यह जो laser की दो process है, laser ablivation और laser paralysis, इनको भी एक एक वीडियो में समझेंगे, बहुत important topic है, उसके बाद PVD को समझेंगे, इसको लोग physical weapon deposition, बच्चे second year में आ जाते हैं, उनको यह नहीं पता होता है कि PVD का full form का है, क्यों, क्योंकि क्या होता है, जब आप लोग के exam साते, आप तब करो videos, exam के time में video देखोंगे, confused हो जाओंगे, बहुत सारी चीज़ों को कम समय में जब आप ट्राइ करोंगे, तो confused हो जाओंगे, शुरुवात से देखते चलो, उसके बाद जो lithiography process है, इसको भी हम लोग समझेंगे, in the physical method, उसके बाद chemical method बहुत सारे है, collidal route, suspension, soldier process क्या होती यह उसके बाद यह पर wet chemical method क्या होता है, microamilson क्या होता है, उसका लेंगब्रोड, blood gate film, इन्हों ने जो बताए थे वो क्या technique है, उसका wet chemical method very very important and very very easy, उसका sonochemical, electrochemical, electrospining, बहुत बहुत आसान आसान topic है, उसके बाद chemical vapor deposition, देखोंगे, यहाँ पर physical vapor deposition है, यहाँ पर chemical vapor deposition है उसके बाद आपका chemical bath deposition, उसके बाद self assembly, तो इन सभी topic को एक के बाद, एक के बाद, एक के बाद हम लोग discuss करेंगे, तो इस वीडियो में हम लोगों ने क्या देखा बेटा, हम लोगों ने देखा कि क्या होता है, आप लोगों का, हाँ, क्या होता है आप लोगों का, top down approach and bottom up approach, तो इस diagram का आप लोगों को याद रखना है, और बहुत ही आसान तरीके से, आपका जो next video है, वो हम लोग बनाएंगे ball milling process के उपर, क्या होती है, कौनते basis पर काम करती है, कैसे काम करती है, इसका जो setup होता है, वो क्या होता है, उन चीजों को भी discuss करेंगे, इस वीडियो मे इतना ही, अगली वीडियो में लोग फिर मिलेंगे, जब तक के लिए, गड़ बाई